हे दोस्तों, वेलकम टू एक्वेस्टी एजुकेशन। आज की वीडियो हम फिर से केरल स्टेट के बारे में बात करने वाले हैं कि एक और नया project स्टार्ट होगा जिसका नाम है SilverLine project. हम अपनी आज की वीडियो में ये डिस्कस करेंगे कि ये project इतना इंपॉर्टेंट क्यों है केरल government के लिए भी, और वहाँ की जनता पे इस project का क्या असर पड़ेगा। जो भी सुविधाएं केरल government इस project के थ्रू देना चाहती है वहाँ के जनता को, वो उन्हें कब तक मिलेगी। हम अपनी आज की वीडियो में ये सब कुछ डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले केरल के बारे में कुछ। मैप में आप देख सकते हैं सबसे नीचे केरल आता है, मतलब मैप में सबसे नीचे आता है। वैसे अभी मैंने कुछ दिनों पहले परफॉर्मेंस इंडेक्स के बारे में बात करी थी, उस पर केरल का बहुत अच्छा प्रदर्शन, प्रदर्शन रहा था और वहां पे इसकी परफॉर्मेंस इतनी बढ़िया थी कि ये टॉप फाइव के अंदर था। अगर गवर्नर के बारे में बात करें तो आरिफ मोहम्मद खान, पॉपुलेशन 3.46 करोड़ 2018 के सेंसस के हिसाब से, और कैपिटल तिरुवनंतपुरम, और चीफ मिनिस्टर, मिनिस्टर के बारे में बात करें तो पिनराई विजयन। ये सारी बातें आपको याद रखनी है केरल के बारे में। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैंने आपको इसलिए बता दिया है क्योंकि आगे बहुत काम आएंगी ये सारी बातें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं SilverLine project क्या है, क्या फायदा होगा, क्या नुकसान होगा, इन सभी बातों को, और कब तक ये कंप्लीट होगा ये भी देखेंगे। सबसे पहले last week जो केरल की cabinet है उन्होंने green light दे दी, हरी झंडी दिखा दी है SilverLine के लिए। और ये एक flagship semi high speed railway project है। इसका इतना बढ़िया काम है कि एक ऐसी डिस्टेंस जो अब तक चार, मतलब मान सकते हैं बारह घंटे में कंप्लीट हो रही थी, उसे चार घंटे से कम कंप्लीट करने की बात कर रहे हैं, क्योंकि स्टेट का जो northern पार्ट है उसकी साउदर्न पार्ट से इन दोनों को जोड़ने की बात कर रहे हैं यहाँ पे। मतलब कि आप मान सकते हैं केरल का जो northern पार्ट है और वो साउथ पार्ट, इन दोनों को वो एक, एक रेलवे लाइन से जोड़ देंगे तो आप खुद सोच सकते हैं कि कितना ज़्यादा बढ़िया रहेगा ये वहाँ के लोगों के लिए। वो लोग कितना बढ़िया तरीके से सफ़र कर पाएंगे और उनकी कन्वीनियंस कितनी ज़्यादा बेहतर हो जाएगी। इस project के लिए जो पैसे दिए हैं वो भी काफ़ी सारे हैं, क्योंकि बड़ा बड़ा project है पूरा, आप कह सकते हैं स्टेट का एक साइड कवर करना है इन्हें, तो इसके लिए पैसे दिए गए हैं 63,940 करोड़। और ये अब तक का, या फिर मान सकते हैं केरल government का बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं बड़ा आप ये project है। वो भी LDF government के द्वारा इस project को आप कह सकते हैं, अ, करा जा रहा है, Left Democratic Front government के द्वारा, जिस टाइम पे अभी सरकार है केरल में, जिस सरकार की। अगर हम लोग SilverLine project के बारे में बात करें तो ये क्या करेगा, एक कॉरिडोर बनाएगा जो कि हाई स्पीड रेलवे को चलवाएगा, और जो साउथ पार्ट है उसको आप कह सकते हैं northern पार्ट, साउथ पार्ट में आपका तिरुवनंतपुरम कैपिटल हो गई, और जो नॉर्थ पार्ट है वहां पे आपका कसरागोड जो जगह है वहां तक जोड़ेगी। ओके दोस्तों, और ये अप्रॉक्सीमेटली जो डिस्टेंस है वो आपकी रहेगी 529 किलोमीटर। ये कवर करेगी 11 डिस्ट्रिक्ट को और 11 स्टेशंस को भी। अब तक ये बता रहा हूं मैं, जैसा जैसे मैंने आपको बताया कि ये कवर करेगी वो डिस्टेंस, वो भी 400 किलोमीटर, मतलब 4 घंटे से कम, क्योंकि इसकी स्पीड रहने वाली है 200 किलोमीटर पर आवर।
ओके दोस्तों, अगर हम लोग अभी के टाइम पे जो बताएं यहाँ पे जो ने-, रेलवे नेटवर्क है उसके हिसाब से तो 12 घंटे में पहुँचते हैं हम इस, अगर हमें डिस्टेंस कवर करनी है तो, लेकिन इसी 12 घंटे को काट के अब 4 घंटे में करेंगे। और ये project एग्जीक्यूट करवाया जा रहा है के आर डी सी एल के द्वारा, Kerala rail development corporation limited, और 2025 तक कंप्लीट करने की बात कर रहे हैं। जो आपका ये के रेल है, मतलब कि के आर डी सी एल कह लीजिए चाहे के रेल कह लीजिए, ये एक जॉइंट वेंचर है केरल government और यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज, इन दोनों के बीच में, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है कि सरकार, सेंट्रल government और स्टेट, स्टेट government मिलकर काम कर रही है। ओके, आगे बात करते हैं कि आखिर इस project के लिए क्या-क्या मतलब चीज़ें चाहिए, what was the need for the project. अब देखिए मैं बता दूं आपको, जैसे आप सबको पता है कि रेलवे project जब बनाया जाता है तो वो एक बहुत बड़ी डिमांड करता है, लैंड वैंड बहुत कुछ चाहिए होता है, है ना। इसीलिए यहाँ पे बताया गया है कि अब तक जितनी ट्रेनें वहाँ पे थी उनकी एवरेज स्पीड मान लीजिए तो 45 किलोमीटर थी, क्योंकि बहुत सारे कर्व थे, बैंड लगे हुए थे, स्ट्रेचेस थे, तो काफ़ी मुश्किल होती थी ड्राइवर को भी और स्पीड चलाने में भी। ड्राइवर नहीं, लोको पायलट होते हैं ट्रेन के अंदर। ओके, जो government है उसने बोला है कि SilverLine project जो है ये बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट रहेगी वहाँ के ट्रैफिक के लिए भी, कि वो ट्रैफिक कम करेगी और साथ ही साथ ट्रैवल को बहुत ही ज़्यादा ईजी और फास्ट भी करेगी। ओके दोस्तों, क्योंकि मेन मैं बताऊं आपको जिस तरीके से ये जो लाइन बनाई गई है ये बहुत बढ़िया तरीके से, अभी आपको आगे मैं बताऊंगा मैं कि ये लाइन किस तरीके से जोड़ेगी। तो पहली बात तो ये वहाँ पे जो कंजक्शन हो रखा है रोड पे कि बहुत ज़्यादा चल रही हैं चीज़ें, कभी कभार बीच में आ जा रही है ट्रेन, और मतलब ट्रेन बीच में नहीं आ रही, ट्रेन की प-, पटरियाँ बीच में आ रही हैं, वहाँ रुक रहे हैं, कंजक्शन हो रहे हैं लोगों को चलाने में, एक्सीडेंट देखे गए हैं। तो इन सभी चीज़ों को कम करने की बात भी करी गई है इस project के द्वारा। अगर फीचर्स के बारे में बात करें तो के रेल ने जो बताया है, पहली बात तो उसने बताई है कि ये जो एक प्रीफरेबल रहेगी 9 कार और इसको एक्सटेंड कर सकते हैं हम लोग 12 कार, मतलब जो डिब्बे होते हैं वो 9 से 12 के बीच में रहेंगे और इलेक्ट्रिक मल्टीपल यूनिट रहेंगी, ये ई एम यू टाइप के रहेंगी। ओके, 9 कार वाली आप मान सकते हैं उसके अंदर जो मैक्सिमम नंबर है वो 675 पैसेंजर्स बिजनेस और स्टैंडर्ड क्लास मिला के रहेंगे, और जो इसकी मैक्सिमम स्पीड है वो 220 किलोमीटर है। ओके, जिससे कि आप कह सकते हैं ये जो पूरी जर्नी है ये 4 घंटे से कम कवर कर ली जाएगी। 11 स्टेशन हैं और 2 टर्मिनल बनाए गए हैं, जिसमें से 3 जो है वो एलिवेटेड हैं और एक अंडरग्राउंड है। ओके, 500 मीटर का जो कॉरिडोर रहेगा वो हर एक अंडर पैसेज रहेगा। ओके, जिससे कि आप कह सकते हैं जो रोड सर्विस की जो, जो रोड सर्विस है उन पे किसी तरह की दिक्कत नहीं देखी जाएंगी। ओके, ये देखिए मैप, मैप में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से नॉर्थ पार्ट को बिल्कुल साउथ पार्ट तक जोड़ा जा रहा है, और ये पूरा जो आप कह सकते हैं रेलवे लाइन है इसको बनाने में टाइम तो लगेगा, और लगने की बात जो करी गई है वो टू फिफ्टी मतलब 2025 तक की बात करी गई है। ओके, तो I hope कि आप मैप इससे समझ में आ गया होगा आपको कि ये रेलवे लाइन कहाँ तक बिछेगी, कैसे जाएगी। 11 डिस्ट्रिक्ट कवर करेगी, 11 स्टेशन होंगे। ओके, कसरगोड़ा नॉर्थ पे और जो साउथ में है वो आपका तिरुवनंतपुरम। ओके, अभी इसका प्रेजेंट स्टेटस क्या है, तो देखिए बहुत अच्छी बात बताऊं मैं आपको, तो इसके लिए जो टोटल आप कह सकते हैं जो लैंड चाहिए वो चाहिए 1383 हेक्टेयर्स, ठीक है, जिसमें से हम मतलब इस सरकार को या फिर मान सकते हैं जो प्राइवेट लैंड हो चुकी है वो अभी तक वो हो चुकी है 198 किलोमीटर्स वो हेक्टेयर, ओके। और इसी के लिए जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसने भी 2100 करोड़ जो हैं वो Kerala infrastructure investment fund board से भी ले लिए हैं, और साथ ही साथ central investment arm of the government उससे भी उन्होंने मतलब बातचीत कर ली है। लास्ट जून में अगर हम बात करें तो वहाँ से जो अप्रूवल था डीपीआर से वो भी उन्हें मिल गया है, स्टेट गवर्नमेंट को अप्रूवल मिल चुका है। थोड़े बहुत चेंजेस करने पड़े लेकिन अप्रूवल उन्हें मिल गया है। तो ये जो रेलवे लाइन होगी ये आप मान सकते हैं जो कंस्ट्रक्ट करी जाएगी वो इनके इक्विटी फंड से जो कि केरल गवर्नमेंट की तरफ से होगी, और सेंटर की तरफ से जो आप कह सकते हैं लोन्स ये सब भी मतलब सब कुछ मिल के भी जब काम करते हैं तो इस तरीके से उन्हें कुछ ज़्यादा पैसों की भी दिक्कत नहीं आने वाली है, पैसा सही लगा देंगे ये लोग, ओके। अब देखते हैं कि टाइमिंग, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है कि आखिर भाई देख रहे हैं इतने फ़ायदे हैं कि कब तक पर ये फ़ायदे मिल पाएंगे लोगों को। अभी तक नॉन मतलब अनऑफिशियल बात करी गई है, डेडलाइन जो दी गई थी वो थी 2025 तक की, लेकिन ये कि रियलिस्टिक टारगेट नहीं है, क्योंकि आप मान सकते हैं जो लेबर चाहिए होता है, लैंड को लेना पड़ता है, फिर उसमें लोगों को हटाना भी पड़ता है जो लोग रह रहे हैं, तो उसमें टाइम लगता है बहुत ज़्यादा। ओके, तो वहाँ पे जब ये टाइम लगेगा तो इतना जल्दी भी नहीं है कि चार साल के अंदर ये सब कुछ कर दें, चाहे बहुत स्पेस से भी जाएंगे, स्पीड से भी निकलेंगे वो लोग तो भी नहीं कर पाएंगे। और बीच में अगर थोड़े बहुत आप कह सकते हैं अपोजिशन की तरफ से आप कहते हैं project पे कोई बोलने लगा भाई कि कोई दिक्कत आ रही है, इकोसिस्टम को नुकसान कर रहा है, तो उन चीज़ों को कम करना पड़ता है। फिर उसके बाद आप कह सकते हैं जो ये एक इरिवर्सिबल इंपैक्ट होता है, स्टेट रिवर का हो गया, पैडी फील्ड्स हो गई, वेटलैंड्स हो गए, या फिर फ्लोट्स आ गया, लैंडस्लाइड्स हो गई, फ्यूचर में क्या पता कब क्या हो जाए, तो उसमें भी दिक्कत देखी जाएंगी। ओके, तो इस तरीके से काफ़ी कुछ देखा गया है। साथ ही साथ इन्होंने अभी अभी आप कह सकते हैं एक फोरम है इको एक्सपर्ट्स की, ओके, उसमें भी इन्हों के बीच में मतलब वो बात आई थी कि वो लोग एक ऐसा project बनाना चाहिए जो कि सस्टेबल हो, ऐसा नहीं कि जो नुकसान दे एनवायरनमेंट को। तो काफ़ी सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं इन्हें, तो इस वजह से टाइम तो लगेगा, पर हाँ 2025 तक बात करी गई है और ये अनऑफिशियल डेडलाइन है। हम अभी ऑफिशियल डेडलाइन के बारे में नहीं बात कर रहे हैं, पर अनऑफिशियली यहाँ पे 2025 तक बात करी गई है। देखते हैं आगे जो भी बात होगी। और यही था पूरा SilverLine project के बारे में। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day.